हावरू फीक्स सैमसंग एठर्टी टू फोर जी कीप रिस्टार्टिंग आफ्टर अपडेट प्रॉब्लम नंसकार दोस्तों सब्सक्राइब सभी का तिकराच यूटूब चैनल पर तो दोस्तों अगर आपकी जो डिवाइस है आपकी जो सैमसंग की डिवाइस है वो अगर र पोलो किये आपका प्रॉब्लम डेफिनेटली फीक्स हो जाएगा ठीक है क्योंकि दोस्ते यहां पे जो अपडेट करने के बाद प्रॉब्लम आ रहा है उसको सौल्फ करने का तरीका दोस्तों आपको यहां पे मिलने वारा है त्यूंकि दोस्तों हमेशा जो है अप्डेट एक solution रहते हैं लेकिन अपडेट करने के बाद ही problem शुरू होते हैं तो आपको यहाँ पर दूसरा solution करना बहुत ही ज़रूरी है तो क्या solution करना चाहिए आईए मैं आपको बता देता हूँ वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके आप बैर आइकून को क्लिक करें अगर आप ऑनलाइन पे सकाबाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप् मैं बता देता हूँ तो आपका दोस्त Whitting आप चेक किजिगा ठेकिए अगर एसको डीसेबल कर दे बैटरी सेवर वगडरे दोस्तों आपने लगाया हुआ है तो उसको भी डिसेबल कर दें ठीक है उसके बाद चोशोचिक करके आप देख सकते हैं अगर प्रोल्यम होजाता ह एक झाति ही अगर नहीं हो रहा है तो जनेरल मेनेंचिमेंट पर जाईए ए इस क्रोल डाउन कीजे रिसेट पर क्लिक कीजे और रिसेट और क्लिक करका पको कई सेटीं की वज़े साहर आपको यह आ प्रेलिम हो रहा है तो ca– perspective नीयों भी नहीं सब्सक्राइब करना होगा यहाँ पर क्लिक करके मुबाइल पासवर्ड भर दे और रिसेट कर दीजिए अपने मुबाइल को तो रिसेट दोस्तों एक ऐसा सॉलुशन ने जिसके मदल से आप इस प्रॉल्म को सॉल्व कर सकते ठीक है अगर दोस्तों आप जो है इंस्टेनली रिसेट नहीं करना चाहते तो भी दोस्तों आप यहाँ पर क्या कर सकते आप थोरा सब मुबाइल को जो है क्लीन अप करके देखिए ठीक है मुबाइल इस पेस को क्लीन अप किजिए बहुत सारे एप्स एह अन्यूस एप्लिकेशन से तो डिलेट कर दीजी सारे सब्सक्राइब को एप्लिकेशन इंस्टॉल करने के बाद इससा प्रोब्लेम सुरू हुआ है तो यह सब दोस्तों आप यहाँ पर कर सकते मुबाइल को स्वीच ओफ करके देखिए ठीक है स्वीच ओफ करके मुबाइल को और उसके बात आप ट्र और फिर आप जो हे मुबाईल को fa stood कर दे या तो फिर आप जहें Next Update के लिए वेट करें तो आप यही कर सकते हैं या फिर आप अगर आपको टेक्णिशन के मदद लेना है तो आप वह भी ले सकते ठीक धके किशी थैंक्स वर वाचिंग।